यायावर की जिंदगी से रोब्रू कराएं यायावर को चाहिए कि वो पत के साथ मैतरी करें दिन भर में उसे कितना रास्ता तै करना है यह वह पहले से न सोचें हम तो अक्सर प्लान करके ट्रावल पर जाते हैं कहां रुखना है कितने दिन रुखना है वापसी का टिकेट बुक करते हैं लेकिन मोहनराकेशी कहते हैं जो सच्चा यायावर है जिसमें वांडरिंग लस्ट है वो पत के साथ मैतरी कर लेता है दिन भर में उसे कितना रास्ता तै करना है यह वह पहले से कभी नहीं सोचता वे कहते हैं जिसकी मनजिल पहले से तै हो वह यायावर नहीं है यायावर का एक मात्र लेक्ष्य है अपने मन की तरंगों के अंसार चलते चलना वह जहां से गुजर जाए वही उसका रास्ता है और जहां पेड के तने से टेक लगा ले वही उसकी मनजिल है दिखे मनजिल के बारे में लक्षिक स्थान के बारे में पहले से निर्धारन नहीं करना चाहिए यायावर वही है जो अपनी मनजिल पहले से तै नहीं करता बस चलते चला जाता है रात कहां बीतेगी इसकी जिन्दाव क्यों करे जहां जाकर आगे चलने को मन न हो वहीं उसे रुख जाना है और रात उतराने पर सोचना है कि रात कहां और कैसे बीच सकती है देखिए आप चलते चले जा रहे हैं ट्राइवल करते जा रहे हैं और आगका मन कहता है कि बस और आगे नहीं जाना है तो वहीं रुक जाना है। यही यायावर की मानसिक वस्ता होनी चाहिए। और वे फिर आगे कहते हैं कि जिसका पत पर विश्वास नहीं है उसकी पत के साथ मैतरी कैसे होगी। और जिसकी पत के साथ मैतरी नहीं वह यायावर कैसा। पत के साथ पत अर्थात रास्ता राह के साथ यायावर को जरूरी है कि मैतरी करे। जो यायावर पत का मितर ना हो वो यायावर होई नहीं सकता। यायावर पत का मित्र हो तो उसे पत के सुख दुख पत के साथ बांटने होंगे तभी पत भी उसके सुख दुख बांट सकेगा तीकि रास्ते से मैत्री करना ये एक नई बात है हमने कभी सुन नहीं रखा है यायावरी वृत्ति वाले मोहन राकिशी कहते हैं कि पत के साथ भी मैत्री होना जरूरी है अपने सुख दुख को यायावर अपने पत के साथ बाड़ता है ठीक उसी प्रकार उस पत के उस रास्ते के सुख दुख को भी हम जान पाते हैं राकिष जी मानते हैं कि यातरा के बाद जब यायावर उन स्मृतियों को फिर सहेशता है तो एक दर्शक के समान सहेशता है जो गुजर चुका है वह उसके लिए दृश्य मातर है जैसे देखे वो यूँ कहते हैं अब यायावर फिर दर्शक है, जो गुजर चुका है, वह उसके लिए दृश्य है, उस दृश्य के अंतरगत अपना आप भी है, कल रात तक जो एक दुरघटना थी, वह अब उसके लिए एक रोमान्चक घटना है. देखें, जब ट्राइवल के बाद हम वापस पहुँशते हैं, अपने घर पहुँशते हैं, तो यायावर के लिए जो कुछ गुजर चुका है, उसकी जो ट्राइवल में, वह एक रोमान्चक घटना मातर बन जाती है, उसमें चाहिए कितना ही डेंजर रहा हो, उस यातरा में उस ट्रिप में काफी रोमान्चक घटनाएं घटित हुई होंगी, लेकिन जब यायावर पीछे मुढ कर देखता है, तो वेकेवल दृष्य के समान उसे नजर आते हैं, अब नई पगडंडे उसके सामने हैं, नई रास्ते उसके सामने हैं, उससे पूछा जाए कि कमबत त इतना जोखिम उठा कर भी जोखिम के रास्ते पर चलने से बाज क्यों नहीं आता, तो वह सिर्फ मुस्क्रा देगा, क्योंकि जिस दिन वह यह जान लेगा, उस दिन वह यायावर नहीं रहेगा, देखिया आप से कोई पूछे, आप काफी वांडरलस्ट वाले विक्ती हैं काफी ट्रावल करते हैं और आपके ट्रावल में कई रोमांच कारी घटनाए हुई होगी, काफी देंजरस घटनाए भी हुई होगी शायद, तो लोग आप से पूछेंगे कि कमबत तू इतना जोखिम उठा कर भी इतने जोखिम भरे रास्ते पर चलने चलता ही क्यों है, त मोहन राकेश जी कहते हैं यायावरी वृत्ति वाले व्यक्ति को यह पता ही नहीं रहता कि क्यों वो यह डेंजर सब ले रहा है, उसके मन में इस प्रकार के रिस्क लेने में एक खास आनन्द है जो आम लोग समझ ही नहीं पाते, यानि कि यायावरी वृत्ति वाले लोग, वांडरलस्ट वाले लोग जानते हैं कि उनकी यात्राएं जोखिम्भरी हो सकती है। दुरकटनाओं का सामना करना पड़ेगा, लेकिन वे अपनी लत्थ छोड़ते थोड़े ही हैं। मोहनराकिशी कहते हैं, हर एक यात्रा से मनिश्य को काफी लाब होता है, जिसका जिक्र करते वे वे लिखते हैं, यात्रा यायावर को जो तटस्त दृष्टी देती है, वह रोज के द्वन्दपूर्ण जीवन में रहकर प्राप नहीं होती। अपने जीवन के निकट वातावरन से हट कर निजी परसितियों और नए वेक्तियों के साथ अधिक स्वस्त और स्वाभाविक संबंद स्थापित हो सकता है। एक दम ब्लैंक होगा। रोज के द्वन्दपूर्ण जीवन में रहकर ये प्राप नहीं होता। आप रोज के जो टेंशन में रहते हैं, आप रोड में निकलते हैं, आपको पता है यहाँ ट्राफिक ब्लोग होगा, क्यूंकि आप रोज चलने वाले रास्ते हैं। आपको पता है कि दुकान में भीड होगी, सूपरमार्केट में यह होगा, तो यह आपको यूस्टू है आपके डेली लाइफ में। लेकिन यायावर की जिंदगी अलग है, वो अंजान रास्ते में जा रहा है, उसे पता नहीं है कि आगे के रास्ता क्या है। भीहड जंगल होगा, या फिर परवतों पचड़ना होगा, कुछ भी उसको पता नहीं है। वो काफी फ्री मैंड होकर ट्राइवल करता है। तो इसे क्या होता है, ऐसे में व्यक्ति अपनी आंतरिक प्रकरती के अधिक अनकूल होकर जी सकता है। अधिक उन्मुक्त भाव से अपने को नए अनभवों के बीच खुला छोड़ सकता है। देखें अनभव, ये जो अनभव जो है, जो experience है, वो बहुत बड़ी बात है जिन्दगी में। और उन्मुक्त भाव से अपने को जब यक्ति नए अनभवों के बीच पाता है, तो व कैसे react करता है, वो उसका अपना निजी character होता है। हम बंधे-बंधाय रास्ते पर चलते हैं, तो हम ऐसे ही हमारी जो reaction होती है, उसी प्रकार की होती है, क्योंकि हम रोज उसी रास्ते से चलते हैं। हम डफ्तर के लिए निकलते हैं, हमें पता है वहां क्या होने वाला है, स्कूल में यू यू होता है, लेकिन जब इन ही लोगों को कोई अंजान परसिती में डाल दिया जाता है, तो अब उस समय क्या होता है, उस खुलेपन से उसकी नैतिकता के मानदंड बदल जाते हैं, हमारी जो मॉराल्टी है, हमारी जो नैतिक भावनाएं हैं, वो बदल जा जाती हैं, वह एक आरोपित नैतिकता में न जी कर अपनी आंतरिक नैतिकता के अनुसार जीने लगता है, देखिए हम जब स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, टीचर्स को देखते हैं, काफी गुड़ गुड़ी बने रहते हैं, अच्छे बच्चे बनकर, क्योंकि हमारा चैरक्टर ऐसा है, ये नैतिकता हम पर आरोपित है, कि भही टीचर्स को देखो तो थोड़ा संभल कर चलना, मतलब कि थोड़ा रैस्पेक्ट दिखाना, लेकिन अंजान जगह में जब व्यक्ती जाता है, कोई उसे पहचानता नहीं, जानता नहीं, तो उसकी जो आरोपित नैतिकता है, वो समय नहीं दिखाई देती, उसकी बदले क्या होता है, इस खुलेपन से उसके नैतिकता के मानदंड बदल जाते हैं, और इस प्रकार की उन्मुक्त भाव से अपने को नए अनिभों के बीच खुला छोड़ने पर उसका अनिभो अलग होता है, उसकी नैतिक आरोपित नैतिकता में जीना एक अलग बात है, और आंतरिक नैतिकता में जीना बिलकुल अलग बात होती है, वे फिर आगे कहते हैं कि यायावर को ये पूरी धर्ती अपना छोटा सा घर लगता है, देखिए वो लिखते हैं, अपने से बाहर यायावर के संबंदों के विस की कोई सीमा नहीं रहती उसे पूरी धर्ती अपना चोटा सा घर लगता है और आकाश में बिखरे नक्षत्र वे पडोसी जिनसे परिचे बढ़ाने को उनका मन होता है दिखिए आकाश नक्षत्र ये सब तो वही हैं आप अपने बंदे बंधाए घर में परिस्थितियों में तो हम इसका स्वादन शायद नहीं करते लेकिन जब आप यायावर होकर निकल पड़ते हैं तो पूरी धर्ती आपको अपना चोटा सा घर लगता है आकाश में बिखरे नक्षत्र आपको पडोसी नजर आते हैं जिनसे परिचे बढ़ाने का आपका मन होता है रात की मोड के पास खड़ा होकर वह देर देर तक उन जिल मिलाते नक्षत्रों को देखता रह सकता है और उस जिल मिलाहट की भाशा में ही अपने लिए कोई संकेत पाकर मुस्कुरा सकता है देकिन नक्षत्रों को जिल मिलाते देखकर ये जो यायावर है वो घंटों खड़े रह स संकेत खोज रहो और वो मुस्करा भी देता है एक दर्शक की तरह मोहन राकेश जी अपने द्वारा की गई कुछ यात्राओं की स्मृतियां भी हमारे सामने इस यात्रा विवरण में प्रस्तुत करते हैं जैसे की कृष्ण सागर जील का जो दृष्योरू ने देखा वो उनक प्रकाश से आलोकित जर्ना व्रंदावन उद्यान के रंगीन फवारों की चका चौंद पीछे अंधेरा आकाश है जिसमें फीके से तारे जिल मिलाते हैं तो कृष्ण सागर जील का जो सौंदरिय व्रंदावन गार्डन्स का जो सौंदरिय जो माईसूर में है उसका मन में काफी ताजा रहा और उस समय उन्होंने एक ऐसे यातरी को देखा जो घर से तय करके निकला था कि तीन सप्ता में उसे पूरा भारत घूम लिना है देखिए कई तरगे ट्राइवलर्स होते हैं और ऐसे ही एक यातरी से उनकी मुलाकात कृष्ण सागर जील के पास हु जो तीन महिने में सारी दुनिया घूम लेते हैं जो फॉरिन ट्राइवलर्स हैं जो तीन महिने में पूरा वर्ल्ड एराउंड द वर्ल्ड इन एटी डेस ऐसा एक नोवल भी है जो फॉरिनर्स हैं विदेशी यातरी हैं जो तीन महिने में सारी दुनिया घूम लेते हैं उस आसे में क्या होता है वो कहते हैं कि उसके पास कैमरा, बाइनाख लॉस, ट्राइवल गाइड वगएरा वगएरा सब कुछ ले कर आया था और जहां जहां जाना है वहां के एर बुकिंग उसने पहले से कर रखी थी होटलों और रेस्ट हाउसों में जगवी सुरशित करा रखी थी सब कुछ उसका प्लैंड था उसका ट्राइवल पुरा का पुरा प्लैंड था सफर उसने टैक्सी में किया था फिर भी उसकी हालत काफी खसता हो रही थी वो क्या कंप्लेंट करता है कि वो काफी वो उसके हाथ से एडी के चालों को सहलाता हो उसकी हालत क्या थी वो टैक में ट्राइवल कर रहा था लेकिन फिर भी उसकी हालत काफी खसता हो रही थी वह हाथ से एडी के चालों को सहलाता हुआ कहता है बात यह है कि हम हिंदुस्तानियों को अभी आदत नहीं है ये अमेरिकन लोग जाने कैसे एक एक दिन में इतना घूम लेते हैं मुझे घर से निक इसलिए ऐसा लग रहा है धीरे धीरे आदत हो जाएगी अब देखे तीन हफते में ये पर्टिकलर जो आदमी है वो पुरा भारत घूमने के प्लान लेकर आया है और इसमें क्या है उसकी हालत काफी पस्त हो गई है टैक्सी में निकला है लेकिन वो एंजोई नहीं कर पा र जिक्षे है कि तीन हफते में पुरे भारत को घूमें लेकिन इससे जो यायावरी वृत्ती का जो फैदा होता है वो उसे नहीं मिलता जिन-जिन जग़ों को उसने देखा है उसे वो उन दृश्यों को ठीक से याद भी नहीं कर पाता वो कहता है यह एक बहुत बड़ी मुसीबत है जग़ों के ना मुझे याद नहीं रहते मैं अपनी बीबी से कहा आया था कि जो जग़ों देखूंगा उन सबके बारे में रोज रात को उसे चिठी में लिखा करूंगा मगर रात तक मैं इतना ठक जाता हूँ कि चिठी लिखते वक्त मुझे कुछ याद ही नहीं आता मतलब कि इतने सारे जग़ उसने एक साथ देखे इसमें क्या है कि वो fun element नहीं है वो enjoy नहीं कर पाता जो जग़ वो देखता है उन दृष्यों को उनका आस्वादन नहीं कर पाता क्योंकि उसकी booking की हुई है उसके मन में यही लगा रहता है कि हाँ इतने टाइम में इतना cover करना है यह नहीं कि उसका आस्वादन करना है तो यह एक तरह के याया वर एक और यात्रा अनुभव से राकिश जी हमें रूबरो कराते हैं वो है उनका कोलाई glacier वाली यात्रा ट्रकिंग की बात हो रही है पहाडों पचड़ना काफी रोमान्चक प्रक्रिया होती है साथी भयानक भी mountain area में हमेशा landslides होने का खतरा रहता है भटक जाने का खतरा रहता है काफी risky रहता है ट्रकिंग वैसे ही रिस्क भरी एक यात्रा का वर्नन मोहन राकिष्टी करके। कोलहाई ग्लेशियर, बीहड और उबडखाबड रास्ता पार करके मैं तीन आद्मियों के साथ लिद्दरवट के डाक बंगले से वहां आया हूं। वहां पता चलता है कि पास की पहाड़ी के उपर एक सुन्दर जील है, दूद सर। मैं अपने साथियों के साथ उस बिना पगडंडी की पहाड़ी पर चड़ने लगता हूं। पहाड़ी की चोटी पर पहुँचने पर एक समतल मिलता है, जिसकी पीछे एक और चोटी है। हम इस तरह कई चोटियां पार करते हैं, पर दूद सर जिस चोटी पर है, वह अभी और उपर है। मारे प्यास के बुरा हाल हुने लगता है, तो मैं अपने साथी घोड़े वाले के दिये ठंडल चूसता हूं। हरी घास से लदी पहाड़ी पर चड़ते हुए जगजगपाव फिसल जाते हैं। जहां लगता है कि अब आगे और चट्सकना असंभव है, वहीं पहाड़ी की करवट आगे का रास्ता खोल देती है, आखिर हम लोग उस चोटी पर पहुँच जाते हैं, जहां से जील दूसरी तरफ नीचे नजर आती है। अब देखे, वहां का साउंदरी देखने के बाद सब के मन में असमंजस पड़ जाता है कि अब लोटते वक्त रास्ता मिल जायेगा या नहीं। पर कोई किसी से यह बात नहीं कहता। सांच उतर रही है, इसलिए वहां से जल्दी चल देना जरूरी है। बूंदे अभी रुकी नहीं, फिर भी हम लोग चटान के साए से निकल कर जल्दी जल्दी चलने लगते हैं। अब देखे, उपर तो चड़ गए बड़े मुश्किल से। लेकिन रात होने से पहले नीच कट भी है, डर भी है। लेकिन कोई आपस में ये शंका नहीं कहते हैं। क्योंकि नेगटिव एनर्जी हो जाता है, लोगों में भाय हो जाता है, तो काफी पॉसिटीव होकर सभी नीचे की और पूरी टीम नीचे की और उतरते हैं। और भी कई चीजों का डर रहता है जब म रहतना करते हैं। तो इस प्रकार डेंजरस ट्रकिंग भी होने किया है। लुडकते रेंगते हुए हम लोग किसी तरह नीचे पहुँच जाते हैं। पैरों के नीचे अब समतल है, मगर वह जमीन नहीं है, ग्लेशिर की ठोस बर्फ है। अब हमें ठोस बर्फ उपर चलते ह हुए आगे जाना है। देखे बर्फ के उपर चलना है, तो फिसलने का डर बहुत रहता है। एक डेड़ मील बर्फ का समतल पार करके हम लोग मिट्टी की जमीन पर आते हैं। पैरों में इतनी ताकत नहीं कि और दस कदम भी चल सकें। मगर रात उतर रही है और हम लोग र रात भर रहने और सर्दी से अपने को बचाय रखने का कुछ भी सामान हमारे पास नहीं है। जैसे भी हो हमें लिद्दरवट के डाग बंगले तक पहुँचना ही है। जो वहां से आठ मेल दूर है। देखे ऐसी ट्रक्किंग पर गए जो काफी रोमान्चक तो था। लेक इसलिए उनकी पाओं पुरे जम गए हैं ठंड के कारण। आप देखे आप बर्फ के उपर चलेंगे तो कितना मुश्किल होगा। और वहां से फिर आठ मेल दूर चल कर वो अपने जहां वो स्टे कर रहे थे वहां पहुँच चुके। वहां पहुँचने में उनको क्या है आठ मेल की दूरी तय करना था तो इतना डेंजरस यात्रा भी तो इस प्रकार के डेंजरस यात्राएं भी उन्होंने की हैं। तो इस प्रकार हम देखते हैं मोहन राखेश जी हमें एक सच्चा यायावर कौन है और यायावरी वृति के गुण क्या क्या है और एक यात्रा पर निकलते वक्त आपको कभी कुछ प्लान नहीं करना चाहिए अगर आप ऐसे ट्राइवल कर रहे हैं तो उसमें वो मज़ा नहीं आता जो एक उन्मुक्त रोव से यात्रा करने वाले यायावर को मिलता है इन सब बातों से अवगत वे हमें कराते हैं आशा करती हूँ इस यात्रा विवरन से आपके मन में भी एक वांडर लस्ट जरूर पैदा हुआ होगा और आज का माहौल भी ऐसा नहीं है कि आप ट्राइवल कर सेकें लेकिन फिर भी जब अवसर मिले जैसा ही अवसर मिले आप भी इस प्रकार के ट्राइवल के लिए निकल जाएं और अब चलते हैं इसके मल्यालम वर्षिन की और मोहन्राकेश तंडेई उरी यात्रा विवरनिल उरू ट्राइवलर इंडे गुणंगले पट्टि परैनदु यात्रा यायावर को तटस्त द्रिष्टी देती है वह रोज के द्वन्दपून जीवन में रहकर प्रात नहीं होती अपने जीवन के निकट वातावरन से हट कर निजी परिस्तियों और नए विक्तियों के साथ अधिक स्वस्त और स्वाभाविक संबन स्थापित हो सकता है ऐसे में व्यक्ति अपनी आंतरिक प्रकृती के अधिक अनकूल होकर जी सकता है नमल स्थिरम जीवीकिनना उर अंधरी शतिल नमल जीवीकिम्पोल नमल डे नमल आचिट्यूड वेरायान। नमल डे जीवदत्तोडों उल्ले उर्यू मन्योभावम नमल पेरिमाच्चम यल्लाम सिंक्रनाइस डान। नमल त्यूँण चेतवचितितियान। अले, अधर शेरीवान, नमल वीटल वलरे उर्यू नमल वीटल एत्रमात्रम देश्य पेड़नों, ओपन अपावन। अधु नमल विलीलोट रंगमागानिक्यारल, नमल वेरे नमल पेर्सनल्टीने ट्यून चेयीं, नमल नमल वर्क्प्लेसले कोर्च्चूँड पोलिष्टे एट्ट बेहेवी, पक्षे मोहन्राकेश परैनदे, ट्रावल नमक्क, नमडे दाय उर्यू पसनल्मोराल्टी, नम इन दरीदील इंगिन पेरिमारन, नमल एंगिने आणो, स्वाभाविगमाई आणो, अधु पोल नमल पेरिमारनू, अधु उन्ट तन्ने, यात्रा यायावरको तटस्त दुरुष्टी देती है, तटस्त नोरेम, इम्पार्शिलायट, कार्यंगल कैईगायरीन जेयान अधु उन्ट तन्ने, व्यक्ति अपनी आंत्रिक प्रकृती के अधिक अनुकूल होकर जी सकता है, जब वो यात्रा करता है, अधिक उन्मुक्त भाव से अपने को नए अनुभोवों के बीच खुला छोड़ सकता है, उन्मुक्त भाव से वालारे फ्री आयट, पुदी अन विट्ट कोड़कन वरु रीधियान, या ट्रैवलर्स ने अनिभोवपड़न दु, अप्पेंद समोय किन्दों, उस खुलेपंसे, उसकी नैत्तिक्तांके मानदण्ड बदल जाते हैं, आवरु ओपन्नस गिट्टुम्पम, अविन्दे आवरु मोराल्टी, नैत्तिक्ता, अधन्डे उरु मानदंड, अधन्डे उरु अलवगोल, अधंग मारुके यान, इन्न इन्न आलकर्य कानम, इंगिन इगिन बेहेवियानं, इरीधिलि पेरमारनं, अधक्त्य अंग मारु, वल्लरे नैच्चुरल्लायेट्टुरु पच्च्च्च्याय मनिशनायेट्टु अधु ट्राविलिंडे उरु विल्य गुणमायटान मोहन्राकेश हाईलाइट एद परेन। अधु पोले शीनम वरंबाम उरु विल्य गुणमायटान मोहन्राकेश अटेश हाईट एद पेडिमिल्य गुणमायटान मोहन्राकेश हाईलाइट परेन। यह वा पहले से क्यों सोचे रात कहां बीतेगी इसकी चिंता क्यों करे जहां जाकर आगे चलने को मन न हो वहीं उसे रुख जाना है और रात उतराने पर सोचना है कि रात कहां और कैसे बीच सकती है अपी तक वलरे रिस्क लाइफ ले रिस्क डिकां तालपिरी ओलललला मानसिग अवस्तो ओलललला आलकारे इंगिन चेयोललू करना नाइट ले यवड़ा संधिया आगंबन चिंदी किन्दू इनी यवड़ा जान स्टे चेनम इनी मुन्नोट पोवेंट दिल्ल्ला अंगने आईवीकनम और यात्री और पथिकन अंगने आईवीकनम इननान मोहनराकेश परेनद जो पहले से सब कुछ तय करके चले उसे मानना होगा कि उसे पत पर विश्वास नहीं है जिसका पत पर विश्वास नहीं है उसकी 10-7-3 कैसे होगी अधुले 10-7-3 आद आ उरिकारियम इदे हाइलाइटी नोंडू नमलोपोगुन्न वढी अथा नमकोर सवरधम स्थापी केंडे रिगिंदू नमलोपोगुन्न वढी इड 아침 मुळ्लों नमकोरी विश्वासम अरप्पी केंडे रिगिंदू इद उन्नु इल्लात्तवर आण, वडि एंगने आयरिकियूं, डेन्जर आयरिकियूं, एन्नक्योळुरु विश्वास इल्लात्तवर आण, नेर्थे कर्दि कूट्टी, इन्न सलत्त जान स्टेय चेयिन्नू, एन्न बुकिंगक नडत्ती पोवनदू, यायावर पत्का मित्र तो उसे पत्के सुख दुख, पत्के साथ बाण्तने होंगे, तबी पत्वी उसके सुख दुख बाण्त सकेगा, परस्परम, तंड सवरुदं, सनेहं, यात्र जैन्ना आलुम, आ उरु वडिगलुमा एट्टु, उरु सवरुदं, स्ताबीकिनां, अपई दोरु पुदिय अब यायावर फिर दर्शक है जो गुजर चुका है वह उसके लिए दृश्य है उस द्रश्य के अंतरकत अपना आप भी कल रात तक जो एक दुर घटना थी वह अब उसके लिए एक रोमाचक घटना है अब नई पगड़ंडी उसके सामने है इनीम अधिहत अंग नुल्लवर चिंदा इनीम इवड़ पोगणम एधक वड़ी एक्स्प्लोर एणम एननलोरी चिंदे आनु उससे पूछा जाए कि कमभग तू इतना जोखिम उठा कर भी जोखिम के रास्ते पर चलने से बास क्यों नहीं आता तो वह सिर्फ मुस्क्रा देगा क्योंकि जिस दिन वह यह जान लेगा उस दिन वह यायावर नहीं रहेगा इदुपोल्द ट्राविल पोवंबं वल्लरे एक्साइटिंग आटोले इंसिडेंस अक्योंडाओं इपोगुन्न विक्ति सुर्थुकुलोडक परई उन्हेन एकक सम्भुविचु यात्रेलिए अपक केट निक्कि इन्नवर अडित्त प्राशमी देहं उरे ट्राविल उड़ पोवंबं केट निन्नवरे जोवेक्यूं ननक्क्क वट्टोंडों कमपत तू इतना जोखिम उठाकर जोखिम के रास्तेपर फिरसे क्यों जलता है इत्रेम जोखिम इत्रेम रिस्क एड़ित्त पिन्ने नी इंदिनान यात्रक्य पोवुनदु एन्न चोधिक्यूं पशे आउर जोधित्तिने इई वांडर लस्ट वोल्लोवर कोरु उत्तरों काणात्तिल्या अधिन्दे वर उत्तर नमक्क्र गिट्ट्टु आणंगिल अधि नर्थम नमड़ उळिले आवरु वांडर लस्ट मरविच्च पोई एन्ना आन मोहन्राकेश परेइनदु उन्गेने ट्रैविल इंड उरु ग्रेसिनस उल्लवरी उरिक्किलुम नान एंद इगल्लक्के अवर्डा कालेगल अवरे कुण्डूँ अधिल अवर कुरु भयों इल्ए अधिहम बिनेड इदुवोले रंडुमन यात्रा अनि भोंगल परेइन्दु उन्न मैसूरिल्ले विरंधावन गाडंसल अधिहम वन्न आ समेत्त कंडचल सीन्स अधिहम क्रिष्णस अगर जील कंडदुम् रंगीन प्रकास से आलो की जर्ना अवड़ते उर्यू फाउंटन डैन्स उन्डलो अधक कंडदु अधिहतने वलरे टच्चिंग एट तोनेदु ब्रुंदावन उध्यान के रंगीन फवारों की जकाचोंद। अधिल्ल्यां कंड़ गईन्यों उर् अयलो टाक्सी लाण याद्र जीतת अप्पा एयाले कंड़ मुड्टी अप्पा एयाल्ड ऊर्य रीधियन वच्छा गैमरा बैनाक्लर ट्रावल गाईड इद इतल्ला यल्ला सेट्ट पूय टैनल वन्डिरिक्टी अधु पोरा न्यट्टु अध्यलो टाक्सी लाण याद् अहलु बढ़रे आ उरु या इउरु मुन्नरकंगल उन्नु इल्ला ता मोहनराकेशिन न मनसल उल्ला आ उरु एक्साइटमेंट बोलुम इल्ला मुन्नरकंगल कुण्डु वन्ना इउरु विक्तीड अधले काणा निल्ला बात यह है कि हम हिंदुस्तानियों को अभी आदत नहीं है ये अमेरिकन लोग जाने कैसे एक एक दिन में इतना घूम लेते हैं मुझे घर से निकले अभी दस दिन नहीं हुए और इतने मेही मेरा भुर्ता हो गया है इए साइपमार अग्के एंगे नाणों एंदो इन मून मासां कोंड़ वर्ल्ड मुझे नं करंगन दु इनिक्के अणंगेल इपद्टो उस्वायदे वोल्लो वीट्टी नरंगेट्ट। अपर ये कहाणना सालेंगल उन्नों एक और तिरीके आम बोलूं पच्चनिला ये लंदान वरे नदु उन जगों के नाम मुझे याद नहीं यह एक बड़ी बुसीबत है मैं अपनी बीबी से कहा आया था कि जोजो जग देखूंगा उन सबके बारे में रोज रात को उसे चिठी में लिखा करूंगा मगर रात तक मैं इतना थक जाता हूं कि चिठी लिखते वक्त मुझे कुछ याधी नहीं आता यहलु परयान इट्राविल जेएदु विन्यालंग संधियावंपांग तालवन्दु वो कंड सलंगलों ओर में इल्ला वाइफिन एड़त्व परन्जिरन यान उरोओद वसूम कंड सलंगले पट्टी बिस्क्राइब येथे दिधा आवन्नु पशे अधिन उल्ल्ला उन्मेशों उन्दू संधियावंपायाक काणार इल्ला कोल्हाई ग्लेशियर बीहड और उबड खाबड रास्ता पार करके मैं तीन आद्मियों के साथ लिद्धरवट के डाग बंगले से वहां आया हूँ वहां पता चलता है कि पास की पहाडी के उपर एक सुन्दर जील है दूदसर दूदसर नुवरने उरे नल्ला अरिवी उरे नल्ला मलगलीलने रंगी वेरिनन उरे अरिवी अदु काणान इवरक्क वेल्या आगरह वायरन अपई इकोल्हाई ग्लेशियर लिवरट उड़ु टीम इवर आ वळगे पुथिमुट्टी मोट्टी मोलोट गेरु कुरेई मोळूट गेरी गळिन्यान अबदी इवरु विरुद्ध्यशिच सलंक अंड़त्ती यदु हम इस्तर कई चोटियां पार करते हैं पर दूदसर जिस चोटी पर है वह भी ओर उपर है मारे प्यास के बुरा हाल होने लगता है दाहिच वरंड पी माउंटेन ट्रकिंग चेयिम्बम उरवाड लगे जोन्दम पूड़कुणडवान उकतिला करने इम माला गेरा नोड़ गान। अगने अवरु वालाने बुथिमुट्टी मोल लित्तु आखिर हमलो उस चोटी पर पहुँच जाते हैं जहांसे जील दूसरी तरफ नीचे नजर आती है अगने अवरु उद्देशीच आ दोचसर जील अवरु काणुं पक्षे पिन्नी रंधा संभोईगी नदु तिरिच्च वरिम्बम संधिया हावनेने मुंब अवरकु तिरि इवर कोरच्च पो उवरु इवरु उड़ु तिरिच्चोलल आवरु कोलाई ग्लेशरी नदु तिरिच्चोलल वरु वलर रिस्की आरनु वडि देट्च्चूओ नोड़ु पेडी इरिट्टूमुड आयवेदिनु तंधिया आयवेदिनु अगने इवरु वलरे टेंश जनलाण आ कोलाई ग्लेशरी नदु तालूट एरंगनदु लुड़क्ते रेंग्ते हुए हम लोग किसी तर नीचे पहुँच जाते हैं पैरूंके नीचे अप समतल है मगर्वह जमीन नहीं है ग्लेशर की ठोस बर्फ है अवर वलरे कष्टपटेंगिन यंगिलु तेन्ना वीनादेम अवरण टीम ताले उरू समधलमाय प्रदेश पेत्तों पशे अवडेंदु अधु चावट्टन अड़ित्त मननल्य अवड़े ठोस बर्फ आण नल्ल्ल थानपोल्यल आईस पागी इरिक्या आणु इस आणु अधिली चावट्टि वेनाम इविरी कोरय दूर सतिमर्ने ये आईसले चावट्टमां शरीर कोक्के अउच्ची पिटिक्यों अगेन वऴराय टेंशन आयत्ताणँ अवडेंदु पिनन अवड़ेंदु अवरैस आणु फिद्न अवरू शरीरं कोच्ची पोवू अंगन अवरु एंगन एंगलुन जीविनंगोंडु ताड़ अवरु तामसीकिन अस्तालित्त एत्तुम। अधि देधन यात्रगलिल, आ कोल्हाई ग्लेश्य अरंडए यात्र, बलर रोमान्जगरमाई यात्र हैर। अंगने वरु ट्रैविलल अरंण, एंदक्क गुणंगल उन्टायरिकिन, ट्रैविलन अरंगी तिरिकेंपम, नम्मल उरिक्किलुम प्रेइप्लान चेहिये रिदु, अधि वोले वोरे यात्र मन्षिने एंदक्क पड़िपिकिनू, यात्र मन्षिन्टे आवरु स्वाभाव स्वाभावं पोर्त्तु वरां सहायिकिनू, अधि वोले नम्मड उरु इम्पार्षिलैट्टोल्ले उरु मानसीक आवस्त, कारिंगल इम्पार्षिलैट्टु काणा नोल्लो वरु कळिव, यात्र नमक्त तरिनू, पिने यात्रायल्यल्य पोवुम्बं, यात्रिगेन आ वडिगल्लूडे वडिनेम्स नेहिक्यां बडिकिनू, अधुवोले नक्षत्रंगल्ड साउन्दरियं गाणान, ओरी यात्रैगेन आ समेत्त समयं गण्ड़त्तु नू, पिन्नीड यत्त्र रिस्कोल्य यात्रयाणैलू, पिन्नीम् यात्रैलेकि पोरप्पिडान, ओरु वांडरलस्ट एन्न मानसीगवस्तोलोरि वेक्थी, आरक्कें इंदक्क परण्यालू, पिन्नेयम् यात्रके पोरप्पिडू, इंगिनैं अक्कैया आण, मोहन्राकेशिंदे, यात्राका रोमान्स इन्न, इयोर्यो यात्राविविवरणँ पोवुन्न दु, वल्लाद ने में इन्स्डेन्स हैं टच्च्च येदु में यात्रीय स्क्सस्यू में वंडर्लस्टू इदक्क निंगक्क मन्सलाई काणुमेन्न प्रदेशिकिन्नू अप्पा अडित्ता अप्लोडेंगेल काणन दवरे नन्नी नमस्कारिम